हेलो दोस्तों आप सभी का एक ने वीडियो में स्वागत है और दोस्तों आज हम लोग हिंदी नियूज को इंगलिस में ट्रांसलेट करेंगे तो आज का वीडियो काफी इंप्रेस्टिंग और नोलिजिबल है आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेगा मैं वहाँ भी आपकी मतद कर सकता हूँ और कही तरह की जानकारी आपको वहाँ भी मिलती है आज हम लोग जमसेदपुर जहारखंड की रहने वाली एक 11 साल की लड़की की चर्चा करेंगे जिसका नाम तुलसी कुमारी है तो दोस्तों यहाँ पर है चर्चा करेंगे तो यह किस टेंस में है सिंपल फ्यूचर टेंस सिंपल फ्यूचर टेंस और दोस्तों इसमें सेल भी लगता है और वर्वण लगता है जैसे मैं जाओंगा हलांकी आजकल मोडर्न इंगलिज में ज़्यादा तर वील का प्रियूग होता है लेकिन जो एक informal रूल है उसके अनुसार आई और-वी के साथ सेल लगता है यानि फरस्ट पर्सन के साथ हलांकी आजकल जो है वील का प्रियोग ज्यादा होता है तो यदी आफ वील-भी गलत नहीं होगा, और दोस्तों यहाँ पर चर्चा करेंगे, तो इसके लिए आप talk about यूज कर सकते हैं, talk about, वैसे discuss means भी होता है चर्चा करना, यानि discuss, लेकिन इसके साथ कोई भी preposition यूज नहीं होता है, जैसे discuss the matter, discuss about the matter नहीं होगा, लेकिन talk के साथ आप about यूज कर सकते हैं, तो आज हम लोग जमसेदफुट जारखंड की रहने वाली एक 11 साल की लड़की की चर्चा करेंगे, तो सबसे पहले लिखेंगे, आज हम लोग चर्चा करेंगे, Today, we shall discuss या फिर talk about और जब discuss यूज करेंगे, तो preposition यूज नहीं करेंगे, जिसका नाम तुलसी कुमारी है, तो इसके लिए आप सोट में नेम्ड यूज कर सकते हैं, whose name is भी लिख सकते हैं, और सोट कट में यदि नेम्ड लिख देते हैं, तो वही sense इसमें भी बनता है, नेम्ड तुलसी कुमारी ही, तो इसके लिए आप डिरेक्टली ओफ यूज कर सकते हैं, तो इसके लिए आप डिरेक्टली ओफ यूज कर सकते हैं, वह अपने परिवार की मदद करने के लिए सड़क किनारे आम बेच रही थी, तो यहाँ पर है बेच रही थी, यानि की past continuous tense, किस tense में है, past continuous tense, और इसमें क्या होता है, subject plus was were, plus were में ing, और plus object, यह format होता है, जैसे मैं एक पुस्तक पढ़ रहा था, I was reading a book, I के साथ was लगता है, he के साथ was लगता है, एक बेचती है बस तुमें was लगता है, इसके लावद दे के साथ आपको were लगाना है, यू के साथ were लगाना है, और we के साथ भी were लगाना है, एक से अधिक में, यानि की plural number के साथ आपको were यूज करना है, दोस्तो मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, तो दोस्तो सबसे पहले subject ढूंडा जाता है किसी भी sentence में, तो वह आम बेच रही थी, तो यहाँ पर वह subject है, बहुत ही असपस्ट है, clear है, तो यहाँ पर लिखेंगे C, क्योंकि वह एक लड़की है, C और C के साथ was यूज करना है, C was selling, वह बेच रही थी, इसके बाद ही वह object लिखा जाता है, तो क्य बेच रही थी, आम, यानि कि mangoes, C was selling mangoes, कहाँ बेच रही थी, सडक किनारे, on the roadside, इसके बाद लिखेंगे, अपने परिवार की मदद करने के लिए, to, support, या फिर help भी आप लिख सकते हैं, support सुनने मतला अच्छा लगता है, support her family, she was selling mangoes on the roadside to support her family, तभी एक बहुत बड़े बिजनेसमेन उसके पास आए, और उससे 10,000 रुपिये प्रतेक आम की दर से, एक दरजन आम खरीद लिए, तो दोस्तों, इस sentence को translate करने से पहले, कुछ basic चीजे हम लोग समझ लेते हैं, खासतों से preposition का यूज, जैसे दोस्तों मान लिजिए, मैंने इस पुस्तक को 150 रुपिये में खरीदा, तो इसे आप English में कैसे लिखेंगे, खरीदा यानि यह किस tense में, simple past tense, तो buy से bought बन जाएगा, I bought this book, मैंने इस पुस्तक को खरीदा, 150 रुपिये में, तो में का तो इन होता है, लेकिन इन यूज नहीं करेंगे, यानि कीमत दिखाने के लिए हमेशा 4 यूज होता है, 4 150 रुपिज, I bought this book, 4 150 रुपिज, तो यहाँ पर 4 यूज होता है, मान लिजे के आप 10 पुस्तक को खरीदते हैं, और प्रतियक पुस्तक की कीमत 150 रुपिये हैं, तब आप क्या लिखेंगे, I bought 10 books, 4 150 रुपिज, इच, तब आप लास्ट में क्या यूज करते हैं, इच यूज करते हैं, जैसे मैंने 10 कलम खरीदे, 5 रुपिये करके, I bought 10 pens, 4 10 रुपिज इच, तो दोस्तों यहाँ पर लिखेंगे, तब ही एक बहुत बड़े बिजनेसमेन उसके पास आए, तब ही यानि कि देन आप लिख सकते हैं, देन, अब बिजनेसमेन, आए, यानि कि सिंपल पास्टेंस में, कम का वर्बटू, केम यूज करना पड़ेगा, केम उसके पास, यानि कि टू हर, जैसे मेरे पास आए, तो टू मी होगा, उसी परकार यहाँ पर टू हर, देन, बिजनेसमेन, केम चू हर, और उससे दस हजार रुपिये परते काम की दर से, एक दर्जन आम खरीद लिए, एंट, बॉट, अड़जन, मैंगोज, यानि कि एक दर्जन आम, दोस्तों यहाँ पर उससे, यानि कि, फ्रोम, हर, और यहाँ पर है, दस हजार रुपिये परते काम की दर से, फोर, टेन थाउजन रुपिज, एच, देन बीग बिजनेसमेन केम तू हर, और बॉट अड़जन मैंगोज फ्रोम हर, फोर टेन थाउजन रुपिज एच, वो बिजनेसमेन कोई और नहीं, बलकि, मुंबई के एक बहुत बड़े बिजनेसमेन अमे हेते थे, तो यहाँ पर लिखेंगे, जिए, बिजनेसमेन, वोज नन अधर देन, नन अधर देन, अमे यहाँ हेते, अबिग, या आप फ्रोम भी यूज़ कर सकते हैं, फ्रोम मुंबई. जब उन्हें तुलसी और अपनी प्रहाई जारी रखने के लिए उनके संघर्ष के बारे में पता चला, तो उन्होंने उसकी आर्थिक रूप से मदद करने की सोची, तो यह सिंपल पास्टेंस में है, यहां पर है सोची, तो दोस्तों इसमें दो तरह का सेंटेंस है, यानि कहें तो इसमें दो क्लॉज है, जब उन्हें तुलसी और उनकी प्रहाई जारी रखने के लिए उनके संघर्ष के बारे में पता चला, तो उन्होंने उसकी आर्थिक रूप से मदद करने की सोची, तो यहां पर जब के ल when he came to know, किसके बारे में पता चला, तुलसी के बारे में और उनके संघर्ष के बारे में, when he came to know about तुलसी and her struggle, अपनी प्रहाई जारी रखने के लिए, to continue her studies, when he came to know about तुलसी and her struggle, to continue her studies, तो उन्होंने उसकी आर्थी ग्रूप से मदद करनी की सोची, he decided, आप लिख सकते हैं, यानि निरनलिया, he thought भी लिख सकते हैं, he decided, to help her, आर्थी ग्रूप से, financially, तुलसी ने कहा कि लोग डाउन के दवरान, उनके परिवार की आर्थी कि स्थिती, बहुत बिगड गई, तो दोस्तों यहाँ पर subject क्या है तुलसी, और यहाँ पर है वर्व बिगड जाना, तो बिगड़ना का English होता है, deteriorate, deteriorate का मतलब होता है, इस्थिती बहुत खराब हो जाना, बिगड जाना, तो दोस्तों यहाँ पर लिखेंगे, तुलसी said that, lockdown के दवरान, during the lockdown, during the lockdown, उनके परिवार की आर्थिक इस्थिती बहुत बिगड गई थी, और दोस्तों यहाँ बिगड गई थी है, हलांकी यह simple past tense में, लेकिन narration में भी एक rule है, कि यदि that से जुड़ा हुआ रहता है, तो that के बाद जो है, simple past tense, past perfect में बदल जाता है, यानि कि had use होता है, तो यहाँ भी वही rule follow होगा, और यहाँ पर had use करेंगे, तुलसी said that during a lockdown, the financial situation of her family had deteriorated, उनके मातापिता के पास, उनके online classes के लिए, smartphone खरीदने तक के पैसे नहीं थे, तो यहाँ पर tech के लिए आफ even use कर सकते हैं, even, her parents, और पैसे नहीं थे, had no money भी लिख सकते हैं, और didn't have का भी यूज कर सकते हैं, even her parents, didn't have, आप यदि लिखें के परियाद पैसे नहीं थे, तो enough money भी लिख सकते हैं, even her parents didn't have enough money, to buy her, a smartphone, उनके online classes के लिए, for her, online classes, दोस्तों, मैं यहाँ एक चीज क्लियर कर दूँ, मा लिजिए कि मेरे पिता जी ने मेरे लिए एक कैमरा खरीदा, तो यहाँ पर लिखेंगे, माइ फादर बॉट मी अ कैमरा, तो दोस्तों, यहाँ पर दो अबजेक्ट है, इंडारेक्ट अबजेक्ट और डारेक्ट अबजेक्ट, जो समान वस्तू होता है, वो डारेक्ट अबजेक्ट होता है, अब दोस्तों, इस सेंटेंज को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, तो जब मी बाद में यूज करेंगे, तो यहाँ पर फोर यूज करेंगे, और यदि मी को पहले यूज करेंगे, वर्ब के बाद, तो प्रेपेजिसन यूज नहीं करेंगे, तो उसी परकार यहाँ पर है, और दोस्तों, यहाँ पर जो सेंटेंज हैं, वो तुलसी के सब्दों में उसने जैसे कहा था, मैं एक स्मार्टफोन खरिदना चाहती थी, लेकिन हम जो भी कमाते थे, परिवार के लिए राशन खरिदने में चला जाता था, तो खरिदने में चला जाता था, खेलने में चला जाता था, पढ़ने में चला जाता था, उसके लिए आप go into यूज करेंगे, go into plus verb में ing जैसे माली जी खरीदने में चला जाता था तो चला जाता था यानि past tense में है तो go के बदले went लिखेंगे went into buying क्या लिखेंगे went into buying went into playing went into reading इस तरीके से आप use कर सकते हैं और दोस्तों यह sentence थोड़ा सा बड़ा है लेकिन आसान है मैं एक स्मार्टफोन खरीदना चाहती थी यानि के simple past tense में I wanted to buy I wanted to buy a smartphone लेकिन जो भी हम कमाते थे but whatever we earned जो भी का whatever लिखेंगे और कमाते थे यानि के simple past tense में यहाँ पर earned यूज करेंगे but whatever we earned परिवार के लिए जासन खरीदने में चला जाता था went into buying रासन for the family फिर एक महासन ने मुझसे बारा आम दस हजार की एक आम के दर से खरीदे यहाँ पर लिखेंगे देन असर और यहाँ पर एक खरीदे bought क्या खरीदे 12 mangoes मुझसे from me किस rate में 4 रूपीज 10,000 यानि प्रतेक आम लास्ट में इसी उच करेंगे I wanted to buy a smartphone but whatever we earned went into buying रासन for the family then असर bought 12 mangoes from me 4 रूपीज 10,000 इच तुलसी की माने Mr. Hete के परती उनकी बेटी की प्रही की लालसा को आगे बढ़ाने के लिए आभार ब्यक्त की तो दोस्तो पैसन मिस होता है लालसा तुलसी की मा यानि की तुलसीज मदर अपस्प्रोफी कोमा देने के बाद इस देने से का की की का इंग्लिज हो जाता है खासतोर से सजीवों में उन्होंने क्या किया आभार ब्यक्त की एक्सप्रेस्ट हर ग्रेटिटीट किसके परती Mr. Hete के परती किसलिए उनकी बेटी की प्रहाई की लालसा को आगे बढ़ाने के लिए तो दोस्तों यहाँ पर आप फोर का भी यूज कर सकते हैं फोर फर्दरिंग फर्दर मिस होता है आगे बढ़ाना तो जब प्रेपेजिशन यूज करेंगे तो हमेशा I.N.G. फोर्म यूज करेंगे और यदि प्रेपेजिशन यूज नहीं करेंगे तो तू फर्दर का भी आप यूज कर सकते हैं तुलसीज मदर एक्सप्रेश्ट हर ग्रेटिट्यूट टू मिस्टर हेते फोर्दरिंग हर डाउटर्स पैसन और पैसन के साथ हमेशा फोर यूज होता है फोर एजुकेशन या आप इस्टडिज भी लिख सकते हैं तुलसीज मदर एक्सप्रेश्ट हर ग्रेटिट्यूट टू मिस्टर हेते फोर फर्दरिंग हर डाउटर्स पैसन फोर एजुकेशन मिस्टर हेते के अनुसार उन्हें तुलसी के बारे में एक पत्रकार की सोसल मीडिया पोस्ट के दवारा पता चला और उन्होंने उनकी मदद करने की ठानी तो यहाँ पर है के अनुसार यानि अकॉर्डिंग टू मिस्टर हेते उन्हें तुलसी के बारे में एक पत्रकार की सोसल मीडिया पोस्ट के दवारा पता चला तो सबसे पहले लिखेंगे उन्हें पता चला कैसे पता चला? एक पत्रकार की सोसल मीडिया पोस्ट के दवारा थूरू अ सोसल मीडिया पोस्ट और उन्होने उनकी मदद करने की ठानी और दोस्तो आप लोग सभी मुझे टेलिग्राम और इंस्टाग्राम पर भी जॉइन कर ले, आपको लिंक इस वीडियो के दिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगा. All right dear students and friends, thanks for watching. Have a great day. Enjoy yourself.